Hello everyone, welcome back to my channel in awesome mommie. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ lotus_proffesional का four layer advance skin whitening facial kit और ये ऑल स्किन टाइप है और इसमें मेंशन किया हुआ है कि ये सिक्स सेशन है, लेकिन आप मेरी माने तो आप आराम से इसमें बारह फेशियल कर सकते हैं। क्वांटिटी बहुत ही एनफ है, एक सेशन में दो बार आराम से हो जाता है। और इसकी जो एमआरपी है वो है two thousand four hundred ninety five rupees और मुझे ये मिला था टू थाउज़ेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ में, क्योंकि मैंने इसे ऑफलाइन ही ख़रीदा है। और ऑनलाइन ये मिनिमम नाइनटीन हंड्रेड तक इसकी डिस्काउंट प्राइस जाती है, जहाँ तक मैंने इसे देखा है। और पिछली वीडियो जो मेरी Aroma मैजिक के फेशियल के ऊपर थी, उसमें मैंने बोला था कि मैंने बिना सोचे समझे उसे ऑर्डर किया था, लेकिन मैंने इसे बहुत दिनों के बाद सोच समझ के ऑर्डर किया है। आ, तो फेशियल कैसे करना है, क्या करना है, क्या इसमें अवेलेबल है, क्या नहीं है, सब इस वीडियो में होगा। और साथ ही साथ अब मैं फेशियल करते वक्त मैंने शूट किया था तो वो भी वीडियो साथ में चलेगी, तो जिससे आप देख पाएंगे कि इसके क्या इफ़ेक्ट आते हैं फेस पे। तो ब्रांड क्या क्लेम करती है इस फेशियल के बारे में, तो ब्रांड ने ये क्लेम किया है कि मेलानिन को प्रोडक्शन को कम करता है ये फेशियल, और आपके कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटर करता है और फेयर स्किन प्रोवाइड करता है, ग्लो लाता है स्किन में और रेडिएंट बनाता है। तो इसके अंदर आपको इस तरीके की पैकेजिंग मिल जाएगी। टोटल सिक्स सैशेज मिलेंगे और ये भी आपको ये सिक्स मिलेगा। ये जो बैंड है ये रीयूजेबल है, ऐसा नहीं है कि एक, एक ही बार आप इसे यूज़ कर पाएंगे। ये देख लेते हैं कि फेशियल में अंदर क्या आपको मिलता है। तो इस तरीके से सिक्स सीरम मिले हुए हैं और सिक्स सैशे हैं एक्सफोलिएटर के और मास्क हैं, और ये क्रीम मास्क है थर्ड लेयर में। और फर्स्ट जहाँ तक बात करूँ तो इसमें मसाज क्रीम अवेलेबल नहीं होता है, आपको अलग से लेना पड़ेगा। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप lotus_proffesional का ही नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए आता है प्योरा वाइटल्स, वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये लिया है हाइड्रा वाइटल्स, ये नॉर्मल टू ड्राई स्किन के लिए है। और कैसे इसको करना है मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। इस तरीके का ये टेक्सचर है। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत कैसे करनी है वो आपको देख लेते हैं। तो, तो सबसे पहला जो है वो है बोटेनिकल क्लींजर, और ये अल्फ़ा हाइड्रोक्सी फ्रूट एसिड से बना हुआ है। क्लींजर सारे इम्प्योरिटीज़ को दूर करता है, मेकअप को रिमूव करता है और क्लॉग पोर को ओपन करता है। मेकअप के थ्रू जो पोर्स आपके और गंदगी से जो बंद हो जाते हैं उससे, और और ये आपकी स्किन को ड्राई नहीं करता है और इरिटेट नहीं करता है। इसका जो आप टेक्सचर देख रहे हैं काफ़ी क्रीमी है और जब आप इसे मसाज करेंगे तो आप देखेंगे कि काफ़ी ऑयली ऑयली आपका फेस हो जाता है। तो काफ़ी हाइड्रेट कर देता है ये स्किन को। ये ऑल स्किन टाइप है, लेकिन मैं इसे रिकमेंड करूँगी कि आप ऑयली स्किन में इसे ना करें, क्योंकि मैंने ऑयली स्किन पे भी एक बार करके देखा है और अगले दिन मुझे छोटे छोटे बम्पी स्किन मिले थे। तो इस तरीके से आपको क्लीन करना है आपके फेस को और फिर कॉटन से पोंछ देना है। इसे बस आपको वाइप करना है, बाकी कोई भी क्रीम जो है वो आपको वाइप नहीं करनी है, पोंछनी नहीं है। तो इसके बाद हम लोग लगाएंगे लेयर वन, जो एक जेंटल एक्सफोलिएटर है, ग्रेप एक्सट्रैक्ट और शुगर केन एक्सट्रैक्ट से बना हुआ है और ये जेंटली एक्सफोलिएट करता है आपकी स्किन को, डेड सेल को रिमूव करता है और रीजनरेट करता है न्यू सेल्स को आपके स्किन के, और एक्सेस सेबम को भी रिमूव करता है। और इसकी जो टेक्सचर है मुझे काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी लगी है और जब आप इसे करेंगे तो प्लीज़ इसमें आप बिना पानी या फिर रोज़ वाटर के ही इसे आप अपने स्किन पे लगाइएगा। ये छोटे-छोटे बीट्स इसमें हैं, लेकिन जब आप धीरे-धीरे आप इसे मसाज करेंगे तो देखेंगे कि जो बीट्स है वो धीरे-धीरे गायब हो जाएगा एक टाइम के बाद। तो इस तरीके से आपको मसाज करना है। आप वीडियो साथ में देख रहे होंगे कि चल मैंने मैंने कैसे किया है। तो ये भी काफ़ी क्रीमी है, हाइड्रेट कर देता है स्किन को और दो से तीन मिनट तक आप इसे अपने स्किन पे ऐसे सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे। जेंटली एक्सफोलिएट करने के बाद अब बारी आती है लेयर टू की। लेयर टू में ट्रीटमेंट सीरम दिया हुआ है जो लेमन एक्सट्रैक्ट और ग्रेप एक्सट्रैक्ट से बना हुआ है। ये आपके स्किन को लाइटन करेगा, ब्राइटन करेगा और इवन आउट स्किन टोन को हटाएगा और आपके पिगमेंटेशन को भी कम करेगा और आपके सेल को रिन्यूअल करेगा, स्किन को लाइटर करेगा, स्मूदर करेगा और आपकी स्किन टोन को भी ट्रांसलूसेंट एंड रेडियंस बनाता है। क्वांटिटी जो है वो है एट ग्राम और सीरम को आपको एक्सफोलिएटर के ऊपर ही अप्लाई करना है। जो बीट्स हैं सीरम लगाने के बाद आप देखेंगे कि वो जो बीट्स हैं वो डिज़ोल्व हो जाएंगे। और इसकी एक चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी, जब आप सीरम अप्लाई करते हैं तो ये थोड़ी देर बाद ये पैची सा हो जाता है सारा क्रीम और हाथ में एक जगह एक जगह इकट्ठा होने लगता है। तो ये चीज़ मुझे इसकी पसंद नहीं आई। और सीरम से ही आपको 10 मिनट तक मसाज करना है। मसाज क्रीम इसमें अवेलेबल नहीं है। 10 मिनट के पहले ही आप नोटिस करेंगे कि जो क्रीम है वो एक जगह इकट्ठा होनी शुरू हो गई है। तो आपको क्या करना है कि आ, मसाज क्रीम इसी टाइम लेनी है। जो मैंने ये मसाज क्रीम आपको बोला कि इसमें मसाज क्रीम नहीं मिलता है, अलग अलग से मंगवाना पड़ता है। तो मैंने, अगर मेरी स्किन ड्राई है तो मैंने लिया है lotus_proffesional का ही for normal to dry skin jojoba stimulating massage cream. और और आपकी स्किन नॉर्मल टू ऑयली है तो आप प्योरा वाइटल्स लेंगे। मैंने हाइड्रा वाइटल्स लिया है। तो उसके बाद ही आपको थोड़े से क्वांटिटी में मसाज क्रीम लेनी है और मसाज क्रीम से ही मसाज करना है अपनी स्किन को और 10 मिनट तक मसाज करना है। और जब तक मसाज क्रीम आपकी स्किन में पूरी तरीके से डिज़ोल्व नहीं हो जाती है आप अच्छे से मसाज इसको देंगे। अच्छे से मसाज देने, बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लीजिएगा क्योंकि आपको लगेगा कि ये डिज़ोल्व भी नहीं हो रहा है। अगर आप क्वांटिटी अच्छे लेंगे तो ज़रूर ये डिज़ोल्व हो जाएगा। देखिए किस तरीके से ये स्किन में अच्छे से पेनिट्रेट हो गया है मसाज क्रीम। तो 10 से 15 मिनट तक आप मसाज करने के बाद आपको लगाना है लेयर थ्री, जो एक क्रीम मास्क है और ये लिकोरिक एसिड और बियरबेरी एक्सट्रैक्ट से बना हुआ है और इसकी जो क्वांटिटी है वो है 10 ग्राम और इसको आपको 10 मिनट तक लगा के छोड़ देना है इस तरीके से स्किन पे। और जो ये मास्क है वो आपकी स्किन को लाइटर करेगा, फेयर कॉम्प्लेक्शन करेगा, अच्छे से मॉइस्चराइज एंड नरिश करेगा और स्किन में वाइटनिंग इफेक्ट और रेडियंस प्रोवाइड कराएगा ये मास्क। तो तो आपको इस मास्क को 10 से 12 मिनट तक लगा के छोड़ देना है। फिर आप इसे जब 10 से 12 मिनट हो जाए तो आप थोड़ी-थोड़ी इसे मस, जेंटली मसाज करेंगे। जब आप देखेंगे कि क्रीम मास्क जब अच्छे से पेनिट्रेट हो जाती है उसके बाद बारी आती है लेयर फोर की, जो deep penetrating self heating herbal infuse mask है और ये क्विंस सीड पाउडर और रोज़ पेटल और नेचुरल क्ले से बना हुआ है और ड्राइड एलोवेरा पाउडर से बना हुआ है। और इसको आपको लगाने से एक कूलिंग इफेक्ट देगा, जबकि इसमें मेंशन है कि ये सेल्फ हीटिंग हर्बल, लेकिन मुझे पर्सनली जब मैंने इसे लगाया तो मुझे ठंडी ठंडी फील हो रही थी अपनी स्किन पे, काफ़ी कूलिंग इफेक्ट दे रहा था। और ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से इवन टोन बनाता है और जो पिगमेंटेशन है उसको हटाता है और जो एग्जिस्टिंग लेयर है वो स्किन पे जो आपने पहले लगाई है उसको स्किन में डीपली पेनिट्रेट करता है ये जो मास्क है। और इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं जो इस और ये स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज भी करता है ये मास्क है। तो मैंने इस, इसको आपको पानी में घोल लेना है और एक थिक पेस्ट बनाना है और जब आप इसे अप्लाई करें तभी आप इसे घोलें। पहले से घोल के ना रखें, क्योंकि जब आप इसे पहले से घोल देते हैं तो ये बहुत ही जल्दी हार्ड फॉर्म में तब्दील होने लगती है ये क्रीम। तो पहले से ये इसको घोल के ना रखें, जब आपको लगाना हो तभी घोलें। और मैं इसमें मेंशन है कि आप इसे वाटर में घोल सकते हैं, लेकिन मैंने वाटर की जगह पे यहाँ पे रोज़ वाटर लिया, बेटर समझा लेना। और ये 25 ग्राम की क्वांटिटी में है। हटाने से पहले मैं मास्क को गीले टिश्यू से फिर से एक बार गीला कर ले रही हूँ कि हटाने में मुझे ज़्यादा स्किन को हार्ड प्रेशर देना ना पड़े और ये जेंटली रिमूव हो जाए। तो इस तरीके से आपको अपने स्किन को गीला कर लेना है पहले मास्क को हटाने से पहले, और आपको जेंटली रिमूव कर लेना है। ये फेस वॉश करने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये रहा फेस वॉश करने के बाद इसका इफ़ेक्ट। इसके बाद आप जो आपकी कोई भी फेवरेट सीरम है या फिर विटामिन सी सीरम है उसे अप्लाई करें। फिर उसके बाद आप एक अच्छी सी एक अच्छी सी सनस्क्रीन अप्लाई करें, क्योंकि फेशियल कराने के बाद आपको स्किन को उस फेशियल को बचाए रखने के लिए भी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि नहीं तो फेशियल का इफ़ेक्ट बहुत ही जल्दी चला जाता है। तो ये था result. मैं मुझे result पर्सनली काफ़ी पसंद आया है। आपको कैसा लगा? अगर आपको दिख रहा है कि मेरे फेस पे आपको फ़र्क लग रहा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और ये था मेरा review on Lotus professional four layer advance skin whitening facial पे। और इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो है थ्री इयर्स। थ्री इयर्स आपके आराम से चल जाएंगे। अगर मेरी वीडियो पसंद आई आपको तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए बाय।